वेल, बच्चों एनटीए ने आपकी NEET 24 का एग्जामिनेशन डेट रिलीज कर दिया है। कब है? 5 मई को 2024 में। अब उन्होंने यह भी बताया है कि जो आपका पेपर होने वाला है वो पेन और पेपर मोड पे होने वाला है, मतलब ओएमआर बेस्ड आपका पेपर होने वाला है जी। तो इस वीडियो में आज हम लोग ये बात करने वाले हैं कि बेस्ट वो कौन कौन सी Offline Test Series है जिसको हमें ज्वाइन करना चाहिए सो that कि हमारे 700 प्लस स्कोर हो जाए जी। बहुत सारे बच्चों का सिलेबस कंप्लीट हो जाता है, पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर होता है, लेकिन एक अच्छा टेस्ट अटेम्प्ट ना करने की वजह से एक अच्छा रैंक नहीं आ पाता है और एक अच्छा मेडिकल कॉलेज नहीं मिल पाता है जी। बहुत सारे बच्चे गलतियां भी करते हैं क्योंकि मार्केट में बहुत सारी टेस्ट सीरीज हैं और बच्चे ऐसे खरीद लेते हैं जी। इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं कि कोई भी टेस्ट खरीदने से पहले क्या क्या पॉइंट का हमें ध्यान रखना है, कौन कौन सी Best Test Series है। लेकिन सर मैं तो गरीब हूं, मेरे पास एक रुपया नहीं है, क्या मैं फ्री में सारी टेस्ट सीरीज अटेम्प्ट कर सकता हूं? जी हाँ, कैसे कर सकते हैं, इन सभी के बारे में इस वीडियो में आज हम लोग बात करने वाले हैं जी। So without wasting any further time आइए हम लोग हमारे इस वीडियो को शुरू करते हैं जी। सबसे पहली बात यह आती है कि कोई भी टेस्ट सीरीज अटेम्प्ट करने से पहले या सिलेक्ट करने से पहले कुछ पॉइंट्स हमारे हमें ध्यान होनी चाहिए जी। सबसे पहली बात क्या कि जो भी तुम टेस्ट सीरीज ज्वाइन करोगे वो प्योरली आपकी एनसीईआरटी बेस्ड होनी ही चाहिए जी। इसका मतलब क्या होता है ना, बहुत बारी जब कोई तुम टेस्ट सीरीज ज्वाइन करोगे, अब तुमने पढ़ाई कहीं और पर किया है लेकिन तुमने टेस्ट सीरीज कहीं और का ज्वाइन किया है जी, वहां पे क्या होता है ना कि मॉड्यूल से बहुत सारे क्वेश्चंस डाल दिए जाते हैं जी, जिसकी वजह से बच्चे है ना डर जाते हैं, उनको लगता है कि मेरी प्रिपरेशन कुछ नहीं हुई है जी। जो भी तुम टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर रहे हो वो प्योरली आपकी एनसीईआरटी बेस्ड होनी चाहिए। सेकंड पॉइंट क्या कि जो भी तुम एमसीक्यूज उसमें सॉल्व करोगे वो प्योरली तुम्हारी एनसीईआरटी के ही होने चाहिए, बिल्कुल भी एनसीईआरटी के बाहर का नहीं होना चाहिए। जो भी टेस्ट सीरीज तुम ज्वाइन कर रहे हो वो आपका 85 15% रूल फॉलो करे। इसका मतलब क्या होता है जी, 85% पेपर एनसीईआरटी की वर्ड ही होनी चाहिए और 15% जो पेपर होनी चाहिए ना वो कॉन्सेप्ट बेस्ड होनी चाहिए, जो कि नीट बनाता है, है ना। 85% में क्या होता है कि एज इट इज जो तर्क वितर्क नहीं होता है, स्टेटमेंट अगर तुम्हें पता है तुम टिक कर लोगे, तुम्हारा कॉन्सेप्ट क्लियर है तुम कर लोगे। तो ये बात आपको ध्यान रखना चाहिए। ओके, चौथी और बहुत इंपॉर्टेंट बात क्या है कि जब तुम फुल मॉक टेस्ट सीरीज दे रहे हो या तुम यूनिट वाइज दे रहे हो या तुम अगर चैप्टर वाइज दे रहे हो तो इक्वल वेटेज पूरे सिलेबस का दिया जाए। बहुत बारी क्या होता है ना कि फुल टेस्ट के नाम पे ना एक यूनिट का टेस्ट ले लेते हैं जी, जिससे क्या होता है हमें हम चने के झाड़ पे चढ़ जाते हैं, वो हमारे साथ बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए जब भी तुम टेस्ट सीरीज ले रहे हो तो। पांचवी बात क्या होनी चाहिए कि जो भी तुम टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर रहे हो उसके अंदर पांच परसेंट हर टेस्ट में पीवाईक्यूज होना ही चाहिए। नीट का अगर तुम पेपर देखोगे ना तो हर नीट के पेपर में पांच से दस परसेंट जो है ना वो पीवाईक्यूज होते हैं जी, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस, ठीक है। तो ये हमारी पैरामीटर होनी चाहिए कोई भी टेस्ट सीरीज ऑप्ट करने से पहले। अब सर हम लोग सर जब भी टेस्ट लें हम लोग किस पैटर्न में टेस्ट दिया जाए, क्या मैं सीधा जाके फुल मॉक टेस्ट दे दूं? ऐसा बिल्कुल मत करो जी। देखिए तुम्हारे फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी में जितने भी चैप्टर्स हैं, सबसे पहले तुम क्या करोगे जी मुन्ना, चैप्टर वाइज टेस्ट दोगे। सबसे पहले आपको क्या करना है जी मुन्ना, चैप्टर वाइज टेस्ट देना है। बिकॉज अगर आप लोग चैप्टर वाइज टेस्ट नहीं दोगे तो आपको ये नहीं समझ में आएगा, समझ में आएगा कि उस चैप्टर का मेरा ये वीक पोर्शन है या नहीं है।
ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है जी मुन्ना, ग्रुप टेस्ट या तुमको यूनिट टेस्ट यहां पर देना है जी। इसका मतलब क्या होता है, जैसे कि प्लांट फिजियोलॉजी हो गया, ह्यूमन फिजियोलॉजी हो गया, बायोटेक्नोलॉजी का एक यूनिट हो गया, जेनेटिक्स एक यूनिट हो गया। जब तुम चैप्टर वाइज दे दोगे तुमको पता है कि भाई ये मेरा वीक पोर्शन है, मैं इसको रेक्टिफाई कर लिया। अब जब तुम लोग यहाँ पे ग्रुप टेस्ट या यूनिट टेस्ट दोगे तो इससे ये क्लियर होगा कि हाँ भाई चलो ये यूनिट मुझे आता है, यहाँ पे दिक्कत है, मुझे इसको ठीक करना है जी। तीसरा, लास्ट में आप लोग फुल सिलेबस की ओर आगे बढ़ोगे जी। अगर तुम पहले अगर फुल सिलेबस की ओर बढ़ोगे तुम डिमोटिवेट हो जाओगे, है ना, तुम तुमको लगेगा कि मेरे को कुछ नहीं आता है। तो पहले तो आपको ये तीन को फॉलो करना है जी, ध्यान रहेगा जी। अच्छा, और एक सबसे इंपॉर्टेंट बात कि जब भी आप लोग टेस्ट सीरीज ज्वाइन करो तो ध्यान रखना वो आपका Offline Test Series होना चाहिए। तुम्हें ऑनलाइन टेस्ट सीरीज बिल्कुल भी ज्वाइन नहीं करना है अगर आप नीट की तैयारी कर रहे हैं तो। अगर आप जेडब्ल्यू की तैयारी कर रहे हैं जरूर से आप लोग ऑनलाइन ज्वाइन कर सकते हैं, because क्यों, वो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है। लेकिन आपका यहाँ पे Offline Test Series आपको ज्वाइन करना है, because आपको पेन पेपर मोड पे ही होनी चाहिए। अब हम बात करेंगे सर कि बेस्ट इंस्टीट्यूट कौन कौन सी है जिसका टेस्ट सीरीज हम सोच सकते हैं एज पर our price के हिसाब से जी। आइए हम लोग शुरू करते हैं जी। सबसे पहला, अगर आप चाहते हो कि मुझे एनसीईआरटी बेस्ड टेस्ट मिले, यूनिट वाइज, चैप्टर वाइज और कंप्लीट बायोलॉजी वाला, आप लोग जरूर से न्यू लाइट का यहाँ पे टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। किसका जी? आप लोग यहाँ पे न्यू लाइट का टेस्ट सीरीज जरूर से ज्वाइन कर सकते हैं जी, ठीक है। आइए दूसरी बात क्या है जी, हम लोग अगर आप चाहते हो कि आपको एनसीईआरटी बेस्ड अगर आप ऑफलाइन जाके देना चाहते हो तो आप लोग अनअकैडमी का आप जानते रहेंगे कि अनअकैडमी के बहुत सारे सेंटर्स ऑल ओवर इंडिया में ओपन हो चुके हैं जी। तो आप लोग अनअकैडमी का Offline Test Series ज्वाइन कर सकते हैं जी, जो कि वन ऑफ द अफोर्डेबल है। अब ये जो दोनों है आपका न्यू लाइट और अनअकैडमी का, ये बहुत ही अफोर्डेबल है, मतलब आपका 5000 के अंदर अंदर आपका ये हो जाएगा जी। ओके, न्यू लाइट का और आपका अनअकैडमी का। थर्ड, आप लोग क्या कर सकते हैं जी मुन्ना, आकाश या आप लोग एलन का टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। अब क्या होता है ना मुन्ना, मैंने बहुत सारे एलन और आकाश के बच्चों को से जो टेस्ट सीरीज देखा है उसमें यह देखने को मिलता है कहीं ना कहीं अब एलन जो है वो प्योरली एनसीईआरटी बेस्ड बनाता है, लेकिन ऐसे बहुत सारे इंस्टीट्यूट है वहां पे क्या होता है ना, अपने अपने मॉड्यूल के वो लोग क्वेश्चन डाल देते हैं, जिसकी वजह से जो भी बच्चा ज्वाइन करेगा वो डिमोटिवेट हो जाता है जी, ठीक है। तो आप लोग प्रायोरिटी ये रख सकते हैं क्या कि आप लोग अगर आप पैसा अगर बजट कम है तो आप लोग न्यू लाइट या आप लोग अनअकैडमी का ज्वाइन कर सकते हैं। अब अनअकैडमी में खासियत ये है ना कि अनअकैडमी का सबसे सस्ता है और अनअकैडमी के ऑल ओवर इंडिया में सेंटर्स हैं, आप लोग सेंटर पे जाके पेन और पेपर मोड पे दे सकते हो जी, ठीक है। आ जाओ जी। अगर सर बिल्कुल पैसा नहीं तो हम लोग क्या करें? अरे भैया तुम टेलीग्राम पे जाके सिर्फ सर्च कर लोगे ना NEET 24 का टेस्ट सीरीज, बहुत सारे टेलीग्राम पे चैनल्स मिल जाएंगे। संडे को 2 से 5 टेस्ट होता है, वो लोग 7 बजे पेपर डाल देते हैं, तुम रात को दे दो 3 घंटा बैठ के एग्जाम, ठीक है। तुम ये भी कर सकते हो, तुम लोग यहाँ पे टेलीग्राम चैनल्स को ज्वाइन करके फ्री में भी पेपर को डाउनलोड करवा सकते हो। अब देखो जो अनअकैडमी का जो तुम्हारे पास टेस्ट है वो बहुत सस्ता है और वो प्योरली तुम्हारा एनसीईआरटी बेस्ड है, जो कि प्योरली जो नीट होना, नीट में जैसे आता है पेपर। और क्या है ना, दूसरी खासियत ये है ना कि तुम अनअकैडमी सेंटर पे जाकर तुम पेपर देते हो। इससे फायदा ये होगा ना कि अगर कोई क्वेश्चन में डाउट रहेगा, जब उसका रिजल्ट आएगा तुम वहां की फैकल्टी से वो डाउट भी क्लियर कर सकते हो, ये बड़ी खासियत आपको देखने को मिलती है। और सारे सेंटर्स में क्या होता है कि जितने बड़े बड़े इंस्टीट्यूट्स हैं वो लोग सेंटर्स अपॉइंट कर दिए, वहां पे सिर्फ आप टेस्ट देकर आते हो और आपका वो रिजल्ट आउट करते हैं जी, आपको one to one doubt clear नहीं करते। अब देखो कितना सस्ता है। अब ये 5999 अगर आप लोग ये कोड लगाते हैं anmol sharma लाइव, कहां पे गया, हाँ, अगर आप लोग anmol sharma लाइव अगर कोड लगाते हैं तो आपको ये भी एकदम सस्ते में मिल जाएगा जी, इसमें भी आपको ऑफ मिल जाएगा 15 टू 20% जी, ठीक है। तो आप लोग ये ज्वाइन कर सकते हैं और पेन और पेपर मोड पे है, तो इससे फायदा आपको यही मिलने वाला है क्या कि आपके सारे के सारे डाउट्स भी रिजॉल्व हो जाएंगे। और सबसे बड़ी बात क्या है ना कि 16 मॉक टेस्ट है, कितने, 16 मॉक टेस्ट है, और आपको टेस्ट रिजल्ट के साथ साथ टेस्ट की एनालिसिस भी मिलेगी और आपका ऑल इंडिया रैंक क्या आ रहा है वो भी आपको पता चल जाएगा जी, ठीक है। तो जरूर से अगर आप कोई टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप लोग जाके ज्वाइन कर सकते हैं जी। इसके बाद में अगर कोई डाउट है do let us know in the comment section, मैं ट्राई करूंगा आपके सारे डाउट का आंसर कमेंट में दे दिया जाए। और अगला वीडियो तुमको किस टॉपिक पर चाहिए ये भी हमें बताइएगा। मिलते हैं आपको अगले सेशंस में, अभी के लिए बस इतना ही गाइस, थैंक यू, जय हिंद, बाय बाय।